यह प्रतिलेखन सौव सब्द प्रतिमिनट की है महूदै पर्यावरण से ताथ परकिशी एक व्यक्ति के परिवेश से नहीं वरन व्यक्ति के, समाज़ के, राष्ट के और सारी परिवेश से है जिसका परभव व्यक्ति, समाज, राष्ट और सारे विश्वपर पड़ता है पर्यावरण से ताथ पर्य पेनपोधू, नदी पहाड या किसी तंत्रविशे से नहीं वरन उस समग्र वास्तविक्ता से है जिस पर मानो मात्र का अस्तित्व और उसका संपूर आध्यात्मिक एबं भौतिक विकास निर्भर है अस्तित्व केवल शारीरिक स्वास्त ही नहीं मानसिक भी स्वास्त शरीर में स्वास्त मन ही अच्छे स्वास्त की परिभासा है सारीरिक स्वास्त हमारे आहर पर निर्भर है जिसका स्रूत इस प्रत्वी का जल्थल वायु मंडल है मानसिक स्वास्त की प्रकारांतर से इनहीं पर निर्भर है क्योंकि जैसा खाए अन्ग वैसा बने मन स्वास्त जीवन पर सबसे अधिक प्रभाव हमारे चिंतन का हमारे परमपराओं का और उन सब परिस्तितियों का पड़ता है जो हमारे उपर आरोपित है या की गई है या की जा रही है इसलिए पर्यावरण का परिवेश से में जल थल वायु ही नहीं वै की वे सारे घटक मात पून हैं जिनका कुछ भी प्रभाव हमारे जीवन पर हमारे क्रियाशीलता पर पड़ता है जैसे हमारे विचार हमारे आचरन और हमारे परमपराएं एबं संस्क्रति आदि सदा से मानों की आकांच्छा उन्नती और विकास की रही है जगत का अर्थ ही है गती मान और गती दोनों और संभव है उन्नत की ओर भी और अवनत की ओर भी पहली को हम प्रगती कहते हैं दूसरी को अगती विगती अधोगती या दुरगती कहते हैं वास्तों में मनुस ऐसा जटिल प्रणी है जिससे अनेक विरूधा भाशी और असंगत प्रतीत होने बाली प्रवित्या और प्रित्क्रियाएं मूती हैं वा कानून और बिवस्था की मान करता है किन्तु चल चित्र दूरदर्शन आदि में स्वता भड़की हिंसा या खेलों में युक्ति पूर्बत की गई हिंसा अथवा अनीती से मंत्रमुद भी हो जाता है मनुष अपनी ही जाती या वर्ग के विक्तियों के प्रती प्राया बहुत अधेक प्रतुद्वन्दी होता है किन्त कोई बहारी खत्रा उपस्थित होने पर उसके प्रती हज से ज़्यादा सयोगी बन जाता है वह सड़कों पर या युद में सामोहिक विनाश के प्रती उदासीन रहता है किन्तु किसी खान में पसे हुए एक वेक्ति या किसी उए में गिरे हुए एक बालक की रच्छा करने के लिए धेरों साधन जुटा लेता है कुछ विद्वान कहते हैं कि मनुष बंदर की संतान हो या ना हो किन्तु उसमें खालिश बंदर की द्वैत प्रकिति प्राया ही हूती है उसमें शाकाहारी बंदरों की भाती ब्रच्छों में उचल पूद करने की प्रिवित्ति होती है साथ ही ऐसे बंदरों की स्वाभाविक जिग्यासा भी होती है जो अत्यन्त संगठित ग्रोहों में रहते हैं और भाती भाती का मांस खाने में मजा लेते हैं मनुष्य की ऐसी परस पर बिरूधी इच्छा आकांचाओं से निपटने सा असंभव होता है फिर भी किसी प्रकार्म का असंतुलित मार्ग अपनाना अनिवाल होता है यही भुद्धिमानी का रास्ता है विद्ध्वानों ने मानों की मूल भूत आवशक्ताओं को पांच स्तरों में रखा है झालओक्सक्ताओं करका रास्ता है झाल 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 झाल